नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग current affairs के पार्ट से जो है वर्ष 2019-20 में हुए प्रमुख राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन से जुड़े जो है प्रश्नों को देखेंगे। ये आपके आने वाले एग्जाम UppCS जो कि 11 अक्टूबर को होने वाला है, उसके लिए जो है महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और उसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं वर्ष 2019-20 में हुए प्रमुख राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन। तो सबसे पहले कॉलम में जो लिखा हुआ है संगठन, यानी कि संगठन का नाम, सेकंड कॉलम में आयोजन स्थल यानी किस जगह आयोजित हुआ है, और तीसरे कॉलम में जो है आपका महत्वपूर्ण फैक्ट्स दिया गया है। तो पहला आपका पंद्रहवां जी ट्वेंटी वर्चुअल शिखर सम्मेलन 2020, ये आपका सऊदी अरब द्वारा आयोजित किया गया। और सोलहवां सम्मेलन जो होगा जी ट्वेंटी का वह इटली 2021 में होगा, क्योंकि जो है एक बाद वाला भी जो है पूछ लिया जा रहा है अब एग्जाम में, तो याद रखिएगा सोलहवां जो होगा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन वह इटली 2021 में होगा, और सत्रहवां सम्मेलन नई दिल्ली 2022 वह भारत में आयोजित किया जाएगा। तो ये हो गया आपका पंद्रहवां जी ट्वेंटी वर्चुअल शिखर सम्मेलन 2020 सऊदी अरब द्वारा आयोजित किया गया। उसके बाद अगला है छत्तीसवां आसियान शिखर वर्चुअल शिखर सम्मेलन 2020, यह वियतनाम द्वारा आयोजित किया गया। और अड़तीसवां उनतालीसवां जो होगा वह ब्रुनेई 2021 में होगा। तो ये याद रखिएगा, छत्तीसवां आसियान वर्चुअल शिखर सम्मेलन 2020 कहाँ आयोजित किया गया? तो वियतनाम द्वारा आयोजित किया गया। और इसके पहले जो हुआ था आपका पैंतीसवां वह थाईलैंड द्वारा जो है आयोजित किया गया था। अगला आपका पांचवा बिमस्टेक सम्मेलन 2020, यह श्रीलंका में आयोजित किया गया। उसके बाद नेक्स्ट आपका विश्व आर्थिक मंच का यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का पचासवां वार्षिक शिखर सम्मेलन 2020, यह दावोस स्विट्जरलैंड में आयोजित किया गया। और इक्यावनवां जो होगा 2021 में जनवरी में होगा, यह स्विट्जरलैंड में होगा ये भी। तो ये जो है याद रखिएगा, विश्व आर्थिक मंच का पचासवां वार्षिक शिखर सम्मेलन 2020 दावोस स्विट्जरलैंड में आयोजित किया गया है। अगला आपका ग्लोबल वैक्सीन वर्चुअल सम्मेलन, ये आपका ब्रिटेन में आयोजित किया गया। उसके बाद अगला है वर्ल्ड सिटीज़ सम्मेलन 2020, ये सिंगापुर में आयोजित किया गया। और अगला आपका 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2019, ये आपका बेंगलुरु में जो है आयोजित किया गया। और 108वीं सम्मेलन जो होगा वह पुणे 2021 में आयोजित किया जाएगा। तो ये जो है इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है 108वां कहाँ, 108वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन जो है किस राज्य में होगा, तो वह आपका महाराष्ट्र के पुणे में जो है होगा। उसके बाद अगला है नाटो शिखर सम्मेलन 2019, यह वाटफोर्ड लंदन में जो है आयोजित किया गया और तीसवां सदस्य जो बना है नाटो शिखर सम्मेलन का वह उत्तरी मैसिडोनिया जो है नाटो शिखर सम्मेलन का तीसवां सदस्य देश बना है। नाटो का फुल फॉर्म जो है कभी-कभी पूछा जाता है, तो North Atlantic Treaty Organisation NATO का फुल फॉर्म होता है। इसकी जो मुख्यालय है नाटो का वह ब्रुसेल्स, बेल्जियम ब्रुसेल्स में है। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय जल सम्मेलन 2020, ये भोपाल में आयोजित किया गया। उसके बाद अगला विंग्स इंडिया 2020 हैदराबाद में आयोजित किया गया। यह एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया और फिक्की द्वारा बेगमपेट एयरपोर्ट पर जो है आयोजित किया गया। अगला पैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2019, यह फ्रांस के बियारित्ज में जो है आयोजित किया गया और छियालीसवां सम्मेलन जो होगा वह यूएसए 2020 में जो है आयोजित किया जाएगा। तो याद रखिएगा पैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2019 बियारित्ज फ्रांस में आयोजित किया गया और छियालीसवां सम्मेलन संयुक्त राज्य अमेरिका 2020 में यह आयोजित किया जाएगा। अगला ग्यारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2019, यह ब्राज़ील के ब्राजीलिया में आयोजित किया गया। थीम क्या था? तो एक अभिनव भविष्य के लिए आर्थिक विकास जो है ग्यारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का थीम था। और बारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन जो होगा वह रूस में होगा। ये क्रम जो है चलता रहता है बी आर आई सी एस। तो पहले जो है ब्राज़ील में होगा, फिर रसिया में होगा, फिर इंडिया में, फिर जो है चाइना में, फिर जो है आपका साउथ अफ्रीका में। तो इस तरह से जो है क्रम चलता रहता है। तो इसके पहले जो है आपका जो हुआ है ग्यारहवां वह ब्राज़ील में हुआ, फिर बारहवां कहाँ होगा? रूस में होगा, फिर तेरहवां जो है इंडिया में होगा, फिर जो है चौदहवां जो चाइना में, पंद्रहवां जो है फिर साउथ अफ्रीका में। इसी तरह जो है चलता रहता है। अगला आपका उन्नीसवां शंघाई सहयोग संगठन एस सी ओ सम्मेलन 2019, यह किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में जो है आयोजित किया गया और बीसवां सम्मेलन जो होगा वह सेंट पीटर्सबर्ग रूस में जो है आयोजित किया जाएगा 2020 में। तो ये जो है याद रखिए उन्नीसवां शंघाई सहयोग संगठन एस सी ओ सम्मेलन 2019 किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में जो है आयोजित किया गया और बीसवां जो है वह रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में आयोजित किया जाएगा 2020 में। नेक्स्ट आपका अठारहवां नैम शिखर सम्मेलन 2019, यह अजरबैजान की राजधानी बाकू में संपन्न हुआ और इसका स्थापना कब हुआ था? तो ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ, सॉरी ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ को नैम शिखर नैम का जो है स्थापना हुआ था। और वर्तमान में नैम में जो है कुल कितने देश हैं? तो 120 सदस्य हैं। अगला आपका कॉप ट्वेंटी फाइव सम्मेलन 2019 संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क जलवायु परिवर्तन सम्मेलन, यह स्पेन की राजधानी मैड्रिड में आयोजित किया गया और U N F C C के कॉप ट्वेंटी सिक्स का आयोजन जो है अगला होगा छब्बीसवां, वह यूके ग्लासगो, में स्कॉटलैंड में आयोजित किया जाएगा। तो ये प्रश्न जो है आपका b e o में भी जो है पूछा गया था, तो याद रखिएगा कि कॉप 25 सम्मेलन ये आपका स्पेन की राजधानी मैड्रिड में हुआ और कॉप 26 का आयोजन जो होगा 2021 में, सॉरी दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस का जो है ग्लासगो में आयोजित किया जाएगा, ग्लासगो स्कॉटलैंड में। नेक्स्ट आपका 25वां चोगम यानी कि राष्ट्रमंडल सम्मेलन 2018 ये लंदन यूके में आयोजित किया गया था। 26वां चोगम रवांडा में होगा 2020 में। 27वां चोगम सम्मेलन ये आपका सामोआ 2022 में होगा। तो ये जो है याद रखिएगा, 26वां रवांडा में होगा और 27वां 2022 में होगा, वह आपका सामोआ में होगा। नेक्स्ट आपका 31वां एपेक सम्मेलन यह चिली में आयोजित किया गया। चिली में आंतरिक विद्रोह के कारण जो है स्थगित। अगला सम्मेलन 2020 वह मलेशिया में होगा। तो इकतीसवां एपेक सम्मेलन जो है आपका चिली में आयोजित किया गया और चिली में जो है आंतरिक विद्रोह के कारण जो है इसे स्थगित कर अगला सम्मेलन 2020 में मलेशिया में जो है आयोजित किया जाएगा। तो दोस्तों जो है ये था आपका वर्ष 2019-20 में हुए प्रमुख राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, जो कि आपके आने वाले एग्जाम UppCS के लिए जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से एक प्रश्न जो है आपको परीक्षा में देखने को जरूर मिल सकता है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।